Hey guys, welcome back to OptinInfluencers। आज की वीडियो में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं matic के लेकर। matic की शॉर्ट एंड क्विक अपडेट है। फंडामेंटल एनालिसिस तो हम देखेंगे ही, साथ ही साथ टेक्निकल की तो मैंने कल ही आप लोगों को बता दिया था क्या क्या बताना है मुझे, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। टेक्निकल में मुझे आपको एक चीज़ बतानी है, वो ये है कि ये जो येलो रीजन है यहाँ पर बहुत सारी वॉल्यूम थी, ठीक। और ये येलो रीजन मैंने आपको बताया कि matic 1.3 से और यहाँ के बीच में 1.6 के बीच में अच्छा एक्यूमुलेशन जोन बना रहा है। In a case of crash, जो कि मेरे को लग रहा है कि एक थोड़ा बहुत बैकड्रॉप कर सकता है नीचे, तो अगर करता है तो फिर से 1.3 के चांसेस हमारे बनते हैं और 1.3 एक काफ़ी परफेक्ट जोन होगा matic को लेने का मेरे ख्याल से। तो ये येलो जोन भी काफ़ी अच्छा है, बट अगर आप मोर पेशेंट हो, अपना मतलब वेट कर सकते हो, तो आप आसान, आसानी से matic को यहाँ कहीं पर एक्यूमुलेट करना 1.3 के आसपास। And something that about Matic is कि matic को लेकर यहाँ पर कुछ खबरें हैं। पहली चीज़ matic को लेकर, matic पर अब, आ, अम, जो एन एफ टीज़ हैं उनके साथ काफ़ी ज़्यादा पार्टनरशिप हो रही है। और एन एफ टीज़ आपको मालूम है कि एन एफ टीज़ का क्रेज़ कितना बढ़ा हुआ था और एन एफ टी सीज़न फिर से आना है, ऐसा पूरी क्रिप्टो कम्युनिटी जो है वो एंटिसिपेट कर रही है आने वाले टाइम में। तो ओपन सी पे ये अवेलेबल है ट्रेड करने के लिए, लेजी लायंस एन एफ टीज़ हैं और ये जैसे जैसे पॉपुलर होंगी वैसे वैसे वो प्लेटफॉर्म भी पॉपुलर होता है जिन पे एन एफ टीज़ होती हैं। और matic के साथ इनकी पार्टनरशिप हुई है, तो आने वाले टाइम में जो एन एफ टीज़ हैं matic पर मिलेंगी। तो ये भी एक बहुत अच्छी और बुलिश न्यूज़ है matic के फंडामेंटल्स को लेकर। ये बात तो मुझे करनी थी। साथ साथ एक और चीज़ है, Binance Matic token housekeeping and consolidation. Binance के पास 2019 में, अ, जो बाइनेंस, अ, लैब्स इंक्यूबेशन प्रोग्राम है उसमें उन्होंने matic लेकर रखे हुए थे और sizeable amount of Matic tokens थे इनके पास जो स्टोरेज में रखे हुए थे इतने दिनों से। तो वो कितने हैं ज़रा मैं इस ट्रांजैक्शन में आपको दिखाऊं। 302 मिलियन matic यहाँ पर सिर्फ बाइनेंस की वॉलेट में रखे हुए थे। आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा यहाँ पर अमाउंट है 302। अगर 302 आप समझ रहे हो ना, खाली बाइनेंस ही अपने 302 बेच दे पूरा matic क्रैश हो जाएगा आधे से नीचे, पर ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि एक ऑब्वियसली एक एक्सचेंज है। तो इन्होंने बोला as a housekeeping exercise to allow for better long term storage management and liquidity, Binance plans to consolidate all the tokens to Binance dot com. ठीक, यानी बाइनेंस डॉट कॉम पर वो लोग यहाँ पर शिफ्ट करना चाह रहे हैं, जो बाइन जितने भी उनके पास matic टोकन रखे हुए हैं वो टोकन्स इनके साथ यहाँ पर करना चाहते हैं कि, अ, स्टोर, स्टोर करना चाहते हैं। ठीक, तो बाइनेंस डॉट कॉम पर जो इन्होंने एड्रेस दिया है वो एड्रेस यहाँ पर प्रोवाइड भी कराया हुआ है, ये एड्रेस है और इस पर आप जाकर देख सकते हो 302 मिलियन matic यहाँ पर है। तो एक ये न्यूज़ हो गई। बाकी matic को लेकर पार्टनरशिप अगर आपको देखनी हो तो आप सिर्फ matic के पेज पे चले जाओ, जितनी ज़्यादा फंडामेंटल यहाँ पर न्यूज़ आ रही हैं, काफ़ी अच्छी चीज़ें आ रही हैं, पार्टनरशिप्स आ रही हैं। फॉलोअर्स देखिए 1.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं, इतने ज़्यादा फॉलोअर्स I think एडा के भी नहीं है, कार्डानो पीछे इससे। Twitter पे इतनी बड़ी कम्युनिटी होना बहुत बड़ी बात होती है अगर आप क्रिप्टो स्पेस में बात करते हो, ठीक। और यहाँ पर पॉलीगॉन को लेकर first carbon neutral NFT market place for photos and videos बन रहा है सैवेज करके, वो भी पॉलीगॉन पर बन रहा है। और यहाँ पर और भी ऐसे प्लेटफॉर्म है जो आने वाले टाइम में एनएफटीज़ को लेकर काम करेंगे, ठीक। तो आपको फ़िलहाल matic अगर एक्यूमुलेट करना है तो आप कर सकते हो, क्योंकि ये डिप एक ऐसी बाइंग अपॉर्चुनिटी matic को लेकर आएगा जो आपको I hope बहुत अच्छा मौका देगा बाइंग का। एंड ये एक रीजन काफ़ी अच्छा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। matic फ़िलहाल एनी how one दो डॉलर से नीचे जो डूबा है उसके नीचे काफ़ी अच्छा है एंड अंडररेटेड है। पहले मैंने बताया था एक डॉलर से नीचे, पर फिलहाल matic यहाँ पर काफ़ी अंडररेटेड है, दो डॉलर के नीचे आप ले सकते हो आराम से। And in a severe crash के जगह पर तो मैं एक लोकेशन है जो मैं देखना चाहूँगा कैसी प्ले आउट करती है, ये है one point three dollars. One point three पर कई बार इसने सपोर्ट भी लिया है और यही एक एरिया है जिसके बारे में मैं भी देखना चाहता हूँ कि ये कैसा प्राइस यहाँ पर एक्ट करता है आने वाले दिनों में, ठीक। यहाँ पर तो ये एक चीज़ है। बाकी इतना ही अपडेट है matic में फ़िलहाल। अगर लूना की बात करें तो लूना भी नीचे रिट्रेस हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा करेक्शन कर रहा है, अच्छी खासी रैली की थी लूना ने और अभी फ़िलहाल 42 के चांसेस लग रहे हैं। फिबोनाची में 38 टू का जो लेवल है वहाँ से बाउंस के चांसेस एक बनते हैं हमारे, ठीक। तो ये भी देखना इंपॉर्टेंट है। फ़िलहाल अगर इसको अपनी संभालना है, अपने आपको यहाँ पर सपोर्ट कंफर्म करना है तो ये जो वीकली क्लोजिंग है ये इससे ऊपर हो जाए 53.95 से, जो कि फिबोनाची का 0.5 का लेवल है और काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल होता है। तो इससे ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग हो जाए इस जगह पर 53.95 से ऊपर, तो एक अच्छा खासा हमें बाउंस देखने को मिल सकता है अगर मार्केट सस्टेन रहती है। मार्केट नीचे आती है तो आपको पता है सारे ऑल्ट कॉइन्स नीचे आएंगे। तो that's it for today's video. Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।